ये कहानी 1972 के वक्त में जहां दो बच्चे खेल रहे हैं, तभी इनकी मार्बल बॉल इनके हाथ से गिरकर नीचे दूसरे फ्लैट में पहुंच जाती है। जब वो बच्चे फ्लैट के अंदर जाकर जैसे ही मार्बल बॉल उठाते हैं तो सफ़ेद कपड़े पहने एक औरत चेयर से गिर जाती है। असल में वो काफ़ी देर पहले ही मर चुकी थी। इस सब के चार साल बाद इसी बूढ़ी औरत वाले फ्लैट में एक फैमिली शिफ्ट हुई है, जिन्होंने ये फ्लैट बैंक से लोन लेकर लिया है। बैंक का लोन उतारने के लिए दोनों हस्बैंड वाइफ तो काम पे चले जाते थे और इनके पीछे घर पे रह जाती थी Amparo, जो इस कपल की बड़ी बेटी है, जिसने घर पे रहकर अपने छोटे भाई रेफल और अपने दादाजी का ख्याल रखना होता था। अभी वो अपने भाई को कपड़े चेंज करवा ही रही थी तो अचानक उनके पास बैठे दादाजी गायब हो जाते हैं। घबराहट में वो अपने भाई को छोड़कर अपने दादाजी को ढूंढने में लग जाती है। दादाजी इस टाइम वॉशरूम में थे। उन्हें देखते हुए Amparo भी वॉशरूम के अंदर चली जाती है और अचानक वॉशरूम के सारे खिड़कियां दरवाजे बंद हो जाते हैं। वो जोर जोर से चिल्लाकर अपने मॉम डैड को बुलाती है। उसके मॉम डैड दरवाज़ा खोलकर उसको बाहर निकाल लेते हैं और फिर रेफल के रूम में जाते हैं, जहां वो खिड़की से लटका हुआ था। अगर रेफल गिर जाता तो यकीनन ना बचता। उसके डैड अपनी वाइफ को खामोश कराते हुए जल्दी से जाकर रेफल को पकड़कर कमरे में ले आते हैं और फिर Amparo को डांटना शुरू कर देते हैं। Amparo उन्हें बताती है कि यहाँ दादाजी अजीब तरीके से गायब हो गए थे, फिर अचानक वॉशरूम के दरवाजे बंद हो गए और जब मैंने नीचे से देखा तो मुझे नीचे एक शैतानी पाँव नजर आया। Amparo के मॉम डैड उसकी कोई बकवास नहीं सुनते और उसे ही डांट कर यहाँ से चले जाते हैं। सीन कट होकर हमें Amparo के दूसरे भाई को दिखाया जाता है, जिसे अपनी रूम की खिड़की पर दूसरी बिल्डिंग से अटैच रेलिंग पे एक लेटर मिला है। इस लेटर पे एक लड़की का नाम लिखा था। Amparo के भाई को लगता है कि शायद ये लड़की उससे दोस्ती करना चाहती है। वो भी अपना नाम लिखकर उस रेलिंग पे लगाकर दूसरी बिल्डिंग तक पहुंचाता है और काफी देर उस लड़की के वेट में खड़ा रहता है जो ये लेटर लेगी। थक कर जैसे ही वो साइड पे होता है तो उसे दोबारा रेलिंग से आवाज आने लगती है। जब वो देखता है तो उस जगह एक और लेटर पड़ा था, जबकि दूसरी तरफ रेफल अपने कमरे में ड्राइंग कर रहा था। और इस मर्तबा दोबारा Amparo के दादाजी घर से चले जाते हैं। अपने दादाजी को ढूंढने जाने से पहले वो रेफल को ये कह के गई थी कि यहाँ से हिलना मत, लेकिन उसके यहाँ से जाते ही रेफल को एक मार्बल बॉल की आवाज़ आती है जो उसके रूम के बिल्कुल करीब पड़ा था। रेफल जैसे ही इस मार्बल बॉल को उठाता है तो उसे अपने दूसरे कमरे से टीवी चलने की आवाज़ आती है। टीवी पे एक बूढ़ी कार्टून उसे अपने पास बुला रही थी। रेफल बेचारे को कुछ समझ नहीं आता। वो जैसे ही टीवी के करीब जाता है तो टीवी के अंदर से एक भूतिया हाथ निकलकर उसे टीवी के अंदर कर लेता है। यहाँ दिखाया जाता है कि Amparo को रोड पे घूमते हुए अपने दादाजी भी मिल जाते हैं, जिन्हें वो लेकर जब घर आ रही होती है तो उसके दादाजी कहते हैं, नहीं मैं वहाँ नहीं जाऊँगा, वहाँ जो औरत है वो हम सबको मार डालेगी। Amparo ज़बरदस्ती उन्हें लेकर घर आ जाती है, लेकिन घर आने पर उन्हें अब रेफल कहीं नहीं मिल रहा था। घबरा कर ये लोग पुलिस में भी रिपोर्ट करवा देते हैं, जिसके बाद Amparo के मॉम डैड भी रेफल को ढूंढने के लिए बाहर निकल चुके थे। अब Amparo ही घर पे अकेली थी और तभी उसे एक फ़ोन की आवाज़ आती है। Amparo जब फ़ोन उठाती है तो फ़ोन पे दूसरी तरफ रेफल था।
वो राफेल से पूछती है तुम कहाँ हो, लेकिन खुद भी नहीं जानता था कि आखिर वो कहाँ है। फोन पे बात करते हुए ही Amparo को राफेल की आवाज़ पास के ही एक फ्लैट से आती है। वो फोन छोड़कर जल्दी से उस फ्लैट के पास जाकर उसे जोर जोर से खड़काना शुरू कर देती है और ऊपर से इसी बिल्डिंग में रहने वाला एक दूसरा आदमी आकर Amparo को बताता है कि ये फ्लैट सालों से नहीं खुला। Amparo के मॉम डैड और उसका भाई भी यहाँ आ चुके थे। वो इन सबको बताती है कि मुझे राफेल की आवाज़ यहाँ से आ रही है। ये लोग इस फ्लैट का लॉक खोलकर इसके अंदर चले जाते हैं। राफेल को ढूंढते ढूंढते Amparo इस फ्लैट के एक कमरे में आई, जहाँ उसे पर्दे के पीछे एक छोटे बच्चे का साया नजर आया। जैसे जैसे वो उस साये के करीब जाती रही वो साया बड़ा हो गया। Amparo जैसे ही पर्दा हटाती है तो वहाँ एक चुड़ैल खड़ी थी। वो उसे देखते ही डर चुकी थी। उसके लंबे लंबे बाल, वो जोर जोर से चीखें मार रही थी। Amparo की फैमिली उसे यहाँ आकर खामोश करवाने की कोशिश करती है और उसके डैड जब खिड़की के पीछे देखते हैं तो वहाँ कोई भी नहीं था। खैर अगले दिन हमें दिखाया जाता है कि Amparo की मॉम अपने काम पे थी और यहाँ उस शॉप पे कस्टमर के तौर पे एक पैरालाइज्ड औरत आती है जो Amparo की मॉम को देखकर सीटी बजाने लग गई थी। Amparo की मॉम को जरा अजीब लगता है। वो पास जाकर उस औरत से बात करने की कोशिश करती है और तभी यहाँ उस औरत की मॉम भी आ जाती है जो उसे बताती है कि मेरी बेटी बोल नहीं सकती। ये पैरालाइज्ड औरत अपनी मॉम को कुछ समझाती है। वो असल में Amparo के घर में होने वाली सारी चीज़ Amparo की मॉम को देखकर जान चुकी थी, इसीलिए इस पैरालाइज्ड औरत की मॉम Amparo की मॉम को एक कार्ड देती है और कहती है इसे तुम हमेशा अपने पास रखना, ये तुम्हारी मदद करेगा। दूसरी तरफ घर में आज दोबारा Amparo के बड़े भाई के पास दूसरी बिल्डिंग से एक लेटर आया है। वो दूसरी बिल्डिंग की खिड़की को देखता है, वहाँ तो कोई भी नहीं था। वो फैसला करता है कि वो सामने वाली बिल्डिंग में जाकर चेक करेगा कि आखिर कौन उसे ये लेटर्स लिख रहा है। ये लड़का जैसे ही दूसरी बिल्डिंग में जाता है तो कोई लड़की उसे पीछे से गले लगा लेती है। लड़की के हाथ में कैंडल थी और सामने एक शीशा लगा हुआ था। ये लड़का जब शीशे में इस लड़की को देखने की कोशिश करता है तो उसे पता चलता है कि इस लड़की के पाँव मुड़े हुए हैं। उसी वक्त पे ये चुड़ैल इस लड़के को मारने की कोशिश करती है, पर ये लड़का बड़ी ही होशियारी दिखाते हुए इस चुड़ैल को उठाकर दूर फेंकता है और यहाँ से भागते हुए अपनी जान बचाकर निकल आता है। यही Amparo को भी घर पर अब पेट में दर्द हो रहा था। वो जब अपना पेट चेक करती है तो उसके पेट पे बहुत सारे निशान थे। वो इन निशानों को ज्यादा बॉदर नहीं करती, उसे लगता है कि ये एलर्जी है। वो अब कुछ सब्जियां लेकर आई थी जिसे वो जब किचन में रखनी चाहती है तो किचन के दरवाजे में से देखती है कि कोई अजीब सी क्रिएचर उनके किचन में कुछ बना रही है। वो जल्दी से दरवाजा खोलती है तो उसे पता चलता है कि ये तो उसके दादा है। अंदर जाकर जब वो अपने दादाजी से बात करती है तो उसके दादा अब उसके छोटे भाई यानी राफेल की आवाज़ में उससे बात कर रहे थे। इसी टाइम पर दोबारा फ़ोन रिंग करता है। Amparo जब दोबारा फ़ोन उठाती है तो उसे राफेल की आवाज़ आ रही थी। पहले की तरह ही राफेल से बात करते हुए उसे राफेल की आवाज़ पास के एक फ्लैट से आ रही थी। वो फ़ोन को ऐसे ही छोड़कर जल्दी से उस फ्लैट का दरवाज़ा खोलती है और फाइनली उनका भाई उसे उसी फ्लैट में मिल चुका था। इस अजीब वाकये से अब पूरे घर वाले डर चुके थे। राफेल और Amparo की मॉम अपने हस्बैंड से कहती है बस अब और हम यहाँ नहीं रहेंगे, हम इस घर को छोड़कर कहीं और चले जाएंगे। पर यह आदमी कहता है नहीं, हमने इस घर को खरीदने के लिए बहुत सा बैंक लोन लिया है, हम इसे नहीं छोड़ सकते। रात हो गई थी। Amparo जैसे ही अपने कमरे के अंदर कदम रखती है तो उसी सेकंड उसके कमरे के सारे खिड़की दरवाजे एकदम से बंद हो जाते हैं। यहाँ तक कि लाइट भी उसके कमरे की चली गई थी। वो ज़ोर ज़ोर से चिल्लाती है। उसके मॉम डैड जैसे ही इस कमरे में आते हैं तो उन्हें नजर आता है एक बहुत बड़ा खौफनाक भूत या हाथ जो Amparo की तरफ बढ़ा था। उसके डैड Amparo को बचाकर पीछे कर लेते हैं और ये देखने के बाद इन लोगों को फाइनली यकीन आ चुका था कि उनके घर में कोई आत्मा यानी कोई भूत रहता है। अब तो ये लोग इस घर में बिल्कुल नहीं रहने वाले थे। रेफल और Amparo के डैड इन सबको लेकर एक होटल में चले जाते हैं और पूरी रात ये लोग ये दुआएं करते हुए गुजार देते हैं कि वो इस आत्मा से बच जाएं जो उनके घर रह रही है। अगले दिन Amparo के मॉम डैड को बैंक वाले बुलाकर ये बताते हैं कि आपको जल्द से जल्द बैंक का लोन वापस करना होगा। पैसों का इंतजाम करने के लिए Amparo के डैड अपने फ्रेंड्स को कॉल करते हैं, लेकिन कहीं से पैसों का इंतजाम नहीं हो पाता। वो पिछले दो दिन से ऑफिस भी नहीं गए थे, इसीलिए उनको जॉब से भी निकाल दिया गया था। थक हार कर अब Amparo की मॉम उस पैरालाइज्ड लेडी के घर जाती है जिसकी मॉम ने उसे एक कार्ड दिया था। वो अपने घर में होने वाली सभी चीज़ों के बारे में उनको बताती है, जिस पर ये लेडीज़ कहती है कि हमें तुम्हारे घर होने वाली हर चीज़ के बारे में पहले ही पता था। वो अब उनके घर को देखने के लिए उनके साथ यहाँ आई थी, जबकि अब Amparo भी उनके घर में रहने वाले पिछले लोगों से मिलने के लिए गई थी। ये औरत बताती है कि जब हम लोग उस घर में रहते थे तो मेरी एक पूरी फैमिली थी, मेरा बेटा, मेरे हस्बैंड, पर हमें नहीं पता था कि मेरा बेटा एक ट्रांसजेंडर है। उसे लड़का होने के बावजूद लड़की बनने का शौक था। इसी के गुस्से में उसके डैड हमेशा उस लड़के को बेसमेंट में बंद करके रखते थे। लेकिन वक्त गुजरा, उस लड़के की आदतें बदली नहीं, वो बिल्कुल औरतों की तरह बिहेव करने लगा। उसके बेटे को माँ बनने का शौक हो गया और इसी वजह से वो उस लड़के को वहीं बंद करके यहाँ आ गई और वो लड़का वहीं तड़प तड़प कर मर गया और तब से उसी की रूह वहाँ पर भटक रही है। यहाँ रिवील होता है कि वो अपनी माँ बनने की ख्वाहिश पूरा करने के लिए Amparo के भाई को बार बार लेटर्स लेकर अपने पास बुलाती थी और उसने दो मरतबा मौका पाने के बावजूद भी Amparo को इसलिए नहीं मारा क्योंकि Amparo प्रेग्नेंट थी। Amparo ये सब कुछ जानने के बाद फौरन घर आती है, जहाँ उसकी मॉम उस पैरालाइज्ड लेडी को लेकर आई हुई थी। वो आत्मा इस पैरालाइज्ड लेडी के जिस्म के ऊपर कब्जा कर लेती है और इन सबको मारने के लिए इनके ऊपर हमला करती है और तभी Amparo एक कांच का टुकड़ा लेके उसको धमकी देती है कि अगर तुमने हम सबको नहीं छोड़ा तो मैं इस बच्चे को मार दूंगी। ये सुनकर वो आत्मा थोड़ी रिलैक्स होती है और Amparo दोबारा उसे कहती है कि अगर तुम हम सबको छोड़कर यहाँ से नहीं गई तो मैं इस बच्चे को मार दूंगी। मुझे पता है कि तुम ये बच्चा लेना चाहती हो। ये भूत या आत्मा अब इमोशनल हो चुकी थी। तब मौका पाते ही Amparo के डैड उसके ऊपर चढ़ते हुए उसे लेकर खिड़की से नीचे कूद जाते हैं, जिससे उनकी खुद मौत हो जाती है और भूत फिर भी नहीं मरता। जिनके मरने के बाद उनके लाइफ इंश्योरेंस के सारे पैसे उनकी वाइफ यानी Amparo की मोम को मिलते हैं। उन पैसों से वो इस घर का बैंक का लोन पे करने के बाद अपनी फैमिली के साथ इस घर को छोड़कर यहाँ से चली जाती है, जबकि वो आत्मा, वो भूत अभी भी उसी घर के उसी कमरे में अभी तक बंद है, जिसको दिखाते हुए ये कहानी यही खत्म हो जाती है।